दिल महिला और पुरुष हेल्था इंशोरंस में मेटिनिटी का लाव उठा सकते हैं नवनी, दूबे, नई दिल्ली, मेडिकल खर्च कितना बढ़ गया है इसका अंदाजा हर किसी को है ऐसे में हर किसी के पास हेल्था इंशोरंस होना काफी जरूरी हो गया है अगर आप शादी शुदा है तो मेटिनिटी बेनिफिट्स भी होना चाहिए एट कहावत है कि आप फैमिली प्लान कर रहे हैं तो उससे बहुत पहले हिल्था इंशोरंस प्लान करना जरूरी है क्योंकि हेल्था इंशोरंस में maternity benefits के लिए waiting period 9-48 महीने तक होता है यहाँ एक सवाल उन लोगों की तरफ से है जिन्होंने पहले इसकी planning नहीं की या फिर जिनकी नई शादी हुई है और पत्नी का नाम लाभार्थी में शामिल नहीं है या जो लोग live-in में रहते हैं क्या इस condition में maternity का लाब मिलेगा क्या होता है maternity benefit maternity एक तरह का हेल्था इंशोरंस प्लान होता है जिसमें महिला जब गर्भवती होती है बच्चे के पैदा होने के दौरान खर्च और उसके कुछ महीने बाद तक सारे medical खर्च शामिल होते है हिल्था इंशोरंस में इसे add-on premium के साथ चोड़ा जा सकता है कुछ policy केवल maternity cover करती है शादी से पहले जब पुरुष के पास maternity benefit की सुविधा होती है maternity benefit के लिए waiting time 2-4 साल तक का हो सकता है जिसके कारण इसकी planning पहले से करनी होती है पलाई6.com के CEO नवल गोयल का कहना है कि maternity benefit का फाइदा तभी उठाया जा सकता है जब पत्नी का नाम हिल्था इंशोरंस पॉलिसी में शामिल हो नाम शामिल करने के लिए policy renewal का इंतजार करना होगा waiting period तक करना होगा इंतजार waiting period की शुरुआत भी तब होती है जब पत्नी का नाम इंशोरंस पॉलिसी के साथ जुर जाता है इसलिए maternity का फाइदा उठाने के लिए सही टाइमिंग जरूरी है यूजर्स को family और हेल्था इंशोरंस के बारे में एक साथ सोचना होगा और उस हिसाब से planning करनी होगी नियम के मुताबिक मंगेतर के लिए हेल्था इंशोरंस की सुविधा उपलप्त नहीं है सिंगल वुमन मैटिनिटी का फाइदा उठा सकती है कुछ इंशोरंस प्लान है जिसमें सिंगल वुमन को मैटिनिटी बेनिफिट्स मिलता है इन कमपनियों के लिए महिला के marital status से कोई मतलब नहीं है हाला कि waiting period इसमें भी होता है Group Health Insurance में मिलता है maternity का लाब Group Health Insurance employer की तरफ से किया जाता है एक महिला शादी शुदा है या single वो Group Health Insurance में maternity का लाब उठा सकती है Group Health Insurance में waiting period भी नहीं होता है जिस दिन इंशोरंस होता है, उसी दिन से सारी सुविधाओं का लाव उठाया जा सकता है